बागिश्वर धाम के आचारे धिरेंदर शास्त्री से जोड़ा विवाद अभी थमा नहीं है इसी बीच योगुरू रामदेव का इसलाम और मुसल्मानों पर दिया गया बयान चर्चा में आ गया है योगुरू रामदेव ने नमास पर बात करते हुए इसाई धर्म पर हमला बोला योगुरू स्वामी रामदेव ने गुरुवार को बाड़मेर में एक कारिकरम के दोरान विवादित वयान दिया रामदेव ने कहा कि मुसल्मान सुभा के नमाज पढ़ते हैं उसके बाद उनसे पूछो कि तुम्हारा धर्म क्या कहता है बस पांच बार नमाज पढ़ो उसके बाद बन में जो आए वो करो हिंदू की लड़कियों को उठाओ और जो भी पाप करना है वो करो उन्होंने कहा कि मुसल्म समाज के बहुत से लोग ऐसा करते हैं लेकिन नमाज जरूर पढ़ते हैं आतंगवादी और अपराधी बनकर खड़े हो जाते हैं लेकिन नमाज जरूर पढ़ते हैं वो इसलाम का मतलब ही नमाज समझते हैं लेकिन हिंदू धर्म में ऐसा नहीं है योग गुरु ने इसके बाद इसाई धर्म पर भी अमला बोला उन्होंने कहा चर्च में जाओ और दिन में भी मुंबत्ती जलाकर इसा मुसी के सामने खड़े हो जाओ सारे पाप साफ हो जाते ह इसाई समाज यही सिखाता है लेकिन हिंदू धर्म में ऐसा नहीं है स्वामी रामदेव ने कहा कि मैं किसी के आलोचना नहीं कर रहा लेकिन लोग उसी के चक्कर में पड़े हैं कोई कहता है कि पूरी दुनिया को इसलाम में तबदील करेंगे लेकिन तबदील करके करोगे क यह तो बताओ, इनका कोई एजेंडा नहीं है, लेकिन सनातन धर्म का एजेंडा है, सुभा ब्रह्म मूर्त में उठो, उठकर भगवान का नाम लो, उसके बाद योग करो, अपने अराध्य की पूजा करके अच्छा कारे और अच्छा कर्म करो, यह हिंदू धर्म और सनातन हम अन्गली उठाएं, उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने इसलाम नहीं पढ़ा है, उन लोगों को इसलाम मजब के बारे में बोलने का कोई अतिकार नहीं है, बिना पढ़े लिखे, किसी के बारे में बोलना गलत रास्ते पर जाना है तो उधर योग्गुरू बाबा रामदेव ने ये बयान दिया और इधर प्रतिक्रिया भी आ चुकी है काफी विवाद अब योग्गुरू बाबा रामदेव की इस बयान पर हो रहा है एक सभा में बोलते हुए योग गुरु बाबा रामदेव की एक बोल बिगड गए और बातों ही बातों में उन्होंने इसलाम को लेकर इसाई समाज को लेकर अपने टिपणी कर दी और अब चौतरफा इस टिपणी से घिरते हुए नजर आ रहे हैं योग गुरु बाबा रामदेव ने किस तरह से अपनी पूरी बात रखी थी जिस पर ये पूरा विवाद उपजा है आपको भी सुनाते हैं तो सुना अपने बाबा रामदेव ने ये पूरा बयान दिया जिसके बाद से बड़ा पवाल हो चुका है उनके इस बयान पर आउल इंडिया मुस्लिम जमात के राश्टी अध्यक्ष ने उनके इस बयान के निंदा की और कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर किया है कहा कि जब तक कोई व्यक्ति इसलाम को पढ़ न ले उसके बारे में जान न ले इस पर टिपड़ी करना उचित नहीं है जिन लोगों ने इसलाम नहीं पढ़ा उनको इसलाम मजभब के बारे में बोलने का कोई अधिकार नहीं है बिना पढ़े किसी के बारे में बोलना गलत रास्ते पर जाना है और इंडिया मुस्लिम जमात की रास्त्री अध्यक्ष ने ये बाते अपने पलटवार में कही है